Hello and welcome to Deepmala entertainment. Well friends, सबसे पहले तो मैं बता दूं कि आप सोच रहे होंगे कि एक हाथ में ग्लव्स है, एक में क्यों नहीं, तो आपको बता दूं यहाँ से जो है टच स्क्रीन और सारी चीज़ें इस्तेमाल करनी होती हैं और इसलिए जो भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं तो काम नहीं करता है और ठंड बहुत है, तो चलिए एक हाथ को बचा लेते हैं। ये हुई बात, आपको अटपटा ना लगे इसलिए बता दिया। अब आपको बताते हैं विकास गुप्ता का कारनामा। विकास गुप्ता याद है? अरे वही जो BiggBoss में रोते हुए नजर आ रहे हैं, नहीं याद है? अरे वही जो तेरी माँ की, मेरी माँ की, उसकी माँ की, इसकी माँ की, अरे वही ना माजी माजी की जय, वो करते फिर रहे हैं कि भाई मेरी माँ ने धोखा दिया, इसकी माँ ने धोखा दिया, उसकी माँ ने, वो भी नहीं याद आया। चलिए आप याद दिलाते हैं फिर से। वही जो दो नाव में सवार होकर नाले में गिर जाते हैं लोग, वही अभी भी नहीं याद आया। चलिए एक और बार याद दिलाते हैं। जो BiggBoss के, BiggBoss 14 के घर में किसी ना किसी कोने को पकड़कर हमेशा अपनी गंगा जमुना बहाकर, आंसुओं को बहाकर, इमोशनल कार्ड खेलकर पब्लिक के साथ प्ले करना चाहते हैं, पब्लिक के साथ खेलना चाहते हैं और पब्लिक को शायद कहीं ना कहीं बेवकूफ़ भी समझते हैं कि पब्लिक उस इमोशनल कार्ड में बह जाएगी और उन्हें कुछ समझ नहीं आता और वोट्स उनको जाएंगे, ट्रॉफी वो ले जाएंगे। सर आपको तो हमने आपके सीजन में ट्रॉफी नहीं ले जाने दी, तो ये तो आपका सीजन भी नहीं है, आप तो उधारी पे यहाँ आए हो, तो इस बार तो आप छोड़ ही दीजिए। चलिए अब आप पहचान गए, बिल्कुल ठीक पहचाना है आपने, वही विकास गुप्ता। जी हाँ, चलिए एक और बताती हूँ। जिस थाली में खाते हैं उसी थाली में छेद करते हैं, वो वाला विकास गुप्ता याद आया? जी हाँ याद आ गया। चलिए अब याद आ गया है तो अब बताते हैं। विकास गुप्ता जो कि सीजन 14 में किराए पर अंदर आए हुए हैं। जी हाँ, क्योंकि ये शुरुआती दौर से घर में नहीं थे, फिर उसके बाद जाते हैं, फिर आते हैं, किराए पर ही तो हैं, किराएदारों को बार बार बुला लिया जाता है, कोई नया नहीं मिलता है, BiggBoss बार बार बुला लेते हैं। जो है मेकर्स को भी इस बार कुछ मिल नहीं रहा है तो तू भी आजा, तू भी आजा, ते और तेरा भी लिया, उसका भी लिया, इसका भी लिया, जिसको मन कर रहा है, राखी हो, विकास हो, जिसको मन करता है उसको लेकर आ जाते हैं। खैर ये तो हुई उनकी बात, अब करते हैं अपनी बात। जी हाँ, विकास गुप्ता सीजन 14 में घर के अंदर हैं। विकास गुप्ता कंटेस्टेंट से बातों के दौरान कहते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि सिद्धार्थ को winner नहीं होना था बल्कि रश्मि देसाई को winner होना था। जी हाँ, अगर अरहान घर के अंदर नहीं आता तो SidharthShukla winner नहीं होते और रश्मि देसाई winner होती। यानी कि महाशय का ये कहना है कि अरहान घर के अंदर आए तो जो सारी you know सारी चीजें हैं और मैडम का जो गेम है वो बिगड़ गया, चीजें बिगड़ गई। आपको बता दें काहे का गेम, कौन सा गेम, वो वो वाला गेम जिसमें वो गार्डन में बैठकर भिंडियां काटा करती थी, शायद उस गेम की आप बात कर रहे हैं। अगर उस गेम की आप बात कर रहे हैं तो आपको बता दें कि जब अरहान घर के अंदर आया तो इसके जैसी, उसके जैसी, तेरी मेरी पता नहीं किस किस की सब कुछ हुआ। सिद्धार्थ से भी you know of course आप किसी को you know पिने मारोगे ना तो इंसान आपको सींग ही मारेगा। तो SidharthShukla को मैडम ने जो है कंप्लीटली पिन मारने की कोशिश की, वो भी अरहान के कंधे पर बंदूक रख कर अरहान से मरवाई, अरहान की शर्ट फड़वाई, अपने ऊपर चाय गिरवाई और इसकी उसकी, इसके जैसी उसके जैसी वो करवाया। तो भाई अरहान के आने के बाद ही तो मैडम थोड़ा सा हाईलाइट हुई कि भाई रश्मि देसाई रश्मि देसाई घर के अंदर है। क्योंकि आपको बता दें, मैडम को कैरेक्टर के नाम से तो जाना जाता था, यानी जो कैरेक्टर उन्होंने प्ले किया है सीरियल्स के अंदर जो किरदार निभाए, लेकिन रश्मि देसाई, आप खुद बता दीजिए, हर कोई बच्चा बच्चा या हर कोई जो आज जानते हैं वो पहले नहीं जानते थे। लेकिन चूंकि अरहान के बाद सिद्धार्थ से बार बार पंगे लेना बार बार कुछ ना कुछ करना, अरहान को आगे धक्का मार मार के जा तू लड़कर आ, जा तू लड़कर आ, वो सब करना, उसके कारण ही मैडम हाईलाइट हुई। तो सबसे पहले तो अरहान को ब्लेम ना करें, चाहे अरहान से कोई लेना देना ना हो, लेकिन सबसे पहले तो अरहान को ब्लेम करना सबसे ज्यादा गलत है, क्योंकि उसके साथ बराबर खेला गया है। जितना उस खिलौने के साथ खेला जा सकता था ना, उतना उसके साथ खेला गया है। और winner की बात रही तो Vikas Gupta, आपको एक चीज और बता दें, अगर आप बाहर आकर ये वीडियो देखें, जरूर आपको देखना चाहिए और आप लोग ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर कीजिए ताकि Vikas Gupta इसको, इस वीडियो को देखें और कुछ समझने की कोशिश करें। और अगर इस पर टिप्पणी टिप्पणी आती है उनकी तो और अच्छी बात है। आपको एक बात बता दें, गार्डन में बैठकर भिंडी काटने वाले कभी भी winner नहीं बना करते, दूसरों के बिचिंग करने वाले कभी winner नहीं बना करते, तेरी मेरी इसकी उसकी करने वाले कभी winner नहीं बना करते। winner शेर बनता है, winner जो होता है एक ही होता है और वो शुरुआत से दिखता है, एक दो तीन चार बारह तेरह, सब जाओ भाड़ में, मुझे किसी की नहीं पड़ी है। ये होती है winner क्वालिटी। वो winner क्वालिटी नहीं होती है तू भी आजा और तू भी आजा और इससे उसकी कर ली उससे उसकी कर ली, वो बिल्कुल भी winner क्वालिटी नहीं होती है। तो घर के अंदर, घर के अंदर हम Shehnaazgill को भी शामिल करते हैं। अगर winner क्वालिटी किसी में सबसे ज्यादा थी, सबसे ज्यादा थी, तो वो सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ SidharthShukla थे। और अगर SidharthShukla उस घर में नहीं होते या फिर SidharthShukla पहले जा चुके होते या कोई भी बात थी, जैसा कि उनकी तबीयत खराब हुई थी लेकिन वो वापस घर में आए, उस केस में Shehnaazgill winner होती। लेकिन शहनाज और सिद्धार्थ के अलावा BiggBoss 13 का winner ऐरा गैरा नत्थू खैरा तेरा मेरा कोई भी नहीं बन सकता था। सिर्फ और सिर्फ SidharthShukla, Shehnaazgill, उनमें ही वो क्वालिटी थी कि सीजन 13 का वो winner बन पाए। वेल, आपको क्या लगता है इस बारे में और आपको हमारी राय कैसी लगी इस बारे में? हमारी बातों हमारी बातें भी आपने सुनी, इस बारे में आपको क्या लगता है और Vikas Gupta की बातों के बारे में आपको क्या लगता है, ओवरऑल आप किस नतीजे पर पहुंचे, कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आगे आने वाले ऐसे ही धांसू वीडियो आप और भी देख पाएं। Till then bye bye.